हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारे आज के रेसिपी वीडियो पे। और आज हम बनाने वाले हैं हलवाई स्टाइल से मूली की पकौड़ी। तो इस सीज़न में अक्सर हमें हलवाइयों की दुकानों पर एकदम हरी हरी पकौड़ियाँ देखने को मिलती हैं और गर्मा गर्म खाने में इसका स्वाद भी जो है वो कमाल का होता है। तो चलिए आज एकदम हलवाई स्टाइल से हम मूली की पकौड़ियों को बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने तीन मूली लिए हैं जो कि हमारे पत्तों के साथ में ही है। अब इसे हम कट करेंगे। अगर आप इसे फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो यहाँ आपको थोड़ी सी समझने की ज़रूरत पड़ेगी। मूली को सबसे पहले हम उनके पत्तों में से अलग कर लेते हैं। फिर आप यहाँ देख सकते हैं, देखिए ये जो पत्तों के निचले हिस्से जो हैं वो थोड़े से मोटे-मोटे टाइप से, आप इसे डंठल भी कह सकते हैं। तो इसे हम काट कर इन पत्तों में से हटा लेंगे। अब जो हमारे पत्ते बचे हैं और मूली के साथ में हम इसे बारीक काट कर रख लेंगे। देखिए इस तरह से इसे हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में बारीक काट कर रख लिया है। इसके साथ में हम कुछ कटे हुए हरे मिर्च भी ले रहे हैं। और अब हम पकौड़ियों के बैटर को तैयार करेंगे। इसके लिए हम चार से पाँच चम्मच चने का बेसन यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें मसालों को हमें ऐड करना है। आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर लेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी डालेंगे और एक छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम इसमें हम नमक ऐड करेंगे। थोड़ी सी मात्रा में हम बेकिंग सोडा ले रहे हैं और एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट हम इसमें डालेंगे। अब जो है अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसके बैटर को हम अच्छी तरह से फेंट कर तैयार कर लेंगे। इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है, तो आप पानी डालते वक्त आप ध्यान रखें कि ये ज़्यादा पतला या ज़्यादा गाढ़ा ना हो जाए। देखिए बिल्कुल इस तरीके से बैटर को हम तैयार करेंगे और 10 मिनट तक इसे ढक कर रख देंगे। 10 मिनट के बाद हमने जो मूली और उसके पत्तों को काट कर रखा है उसे हम इस बैटर पर थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे। हम उतने ही पत्तों को ऐड करेंगे जितना कि बैटर में सही तरीके से हमारा एब्जॉर्ब हो सके। अब इसे हम बैटर के साथ मिलाएंगे। थोड़े से पत्तों को और डाल देंगे हम इसमें। आप अपने हिसाब से पत्तों को मिलाने के बाद बैटर ज़्यादा लगे तो ही आप मूली के पत्तों को इसमें मिलाएं। तो अब देखिए अब ये बैटर बिल्कुल तैयार है और तीन मूली हमने लिए थे तो थोड़ा सा पत्ता जो है वो हमारा बच गया है, उसे हम इस पर नहीं मिलाएंगे। तो चलिए अब इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए हमने कढ़ाई पर ऑयल को गर्म होने के लिए रखा है। जब हमारा ऑयल बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम गैस की फ्लेम को लो मीडियम पर रख के इसे फ्राई करेंगे।
बैटर को हाथों में लेकर थोड़ा-थोड़ा उंगलियों की मदद से आप इसे तेल पर डालें और फिर एक चम्मच की सहायता से इसे आप इस तरह से चारों तरफ हल्के-हल्के प्रेस करते रहें। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो पकौड़ियाँ जो हैं वो एक दूसरे से तुरंत ही चिपकने लगती हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आप लोग बिल्कुल अच्छे से समझ चुके होंगे और फिर भी कोई कन्फ्यूज़न बाकी है तो कमेंट करें, हम जवाब देंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हम सारे पकौड़ियों को तलकर तैयार करेंगे और ये आपको खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगी। तो आप इसे अपने घरों में ज़रूर बनाएं और इस रेसिपी को आपको अगर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें।